Welcome back students. आज हम पढ़ने वाले हैं क्लास नाइन्थ का चैप्टर नंबर नाइन है force and law of motion. So बात करेंगे Force के बारे में। तो Force क्या चीज़ है? तो अगर हम रियली में कहें तो Force को क्या हम देख सकते हैं? तो हम Force को देख नहीं सकते ना। तो Force can not be seen, इसको देखा नहीं जा सकता है, बट इसका जो इफेक्ट है उसको क्या किया जा सकता है, फील किया जा सकता है। क्या Force की हमको इम्पोर्टेंस पता है? हाँ, तो Force का बहुत बड़ा इंपॉर्टेंस रहता है ना लाइफ में। जैसे अगर हमारे पास में हम लोग यहाँ पर खड़े हैं तो क्यों? क्योंकि ग्रेविटेशन Force जो है, ग्रेविटेशन Force, अर्थ का जो ग्रेविटेशन Force है उसने हमको अपनी ओर क्या किया हुआ है, अट्रैक्ट किया हुआ है, और जिस कारण हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं, स्टे कर पा रहे हैं। इसी तरीके से अगर फ्रिक्शन Force होगा, अगर हम लोग चलते हैं तो चलने के लिए क्या लगता है, फ्रिक्शन Force लगता है। अगर फ्रिक्शन Force नहीं होगा तो क्या हो जाएगा, हम चल नहीं पाएंगे और हम क्या कर लेंगे, हम उसमें से स्लिप कर जाएंगे, फिसल जाएंगे। तो इसलिए ना Force का इफेक्ट है। ओके, नाउ तो इसकी क्या डेफिनेशन हो सकती है, तो स्टार्ट करते हैं what is the Force ना। तो Force की डेफिनेशन को, डेफिनेशन से हम इसमें स्टार्ट करते हैं। सो डेफिनेशन ऑफ Force क्या होगी, तो डेफिनेशन ऑफ Force में आपको लिखना है Force it is a push और pull which either changes और tends to change the state of rest और of uniform motion of body. Okay, तो Force का काम क्या है, Force क्या है, या तो ये हो सकता है पुश और या तो क्या हो सकता है पुल। या तो आप इसको क्या कर रहे हैं, धक्का देकर दूर फेंक रहे हैं, या धक्का लगा के क्या कर रहे हैं, अपनी ओर इसको खींच रहे हैं। विच आइदर चेंज और टेंड, तो इसका जो नेचर है ये क्या करेगा, या तो चेंज कर देगा या तो टेंड्स टू चेंज और चेंज करने की कोशिश करेगा। किस चीज़ को, अगर कोई भी ऑब्जेक्ट अगर रेस्ट में है तो उसकी पोजीशन को क्या करना चाहेगा, चेंज करना चाहेगा। जैसे अगर वो रेस्ट में है तो उसको क्या कर देगा, वो मोशन में लाना चाहेगा। अगर वो पहले से ही मोशन में है तो क्या कर देगा, उसकी मोशन को वो स्टॉप करना चाहेगा। तो ये नेचर किसका है, ये नेचर हो गया आपका Force का। ओके, नाउ तो जैसे अगर हम देखते हैं ग्रेविटेशन एक इंपॉर्टेंट Force है, तो ग्रेविटेशन का काम हमेशा क्या होता है, पुल करना। तो हमें क्या करता है, ग्रेविटेशन हमेशा अपनी ओर क्या करता है, अट्रैक्ट करता है। तो ये हमारे पास में डेफिनेशन होगी किसकी, Force की। अब हमें देखते हैं कि इफेक्ट ऑफ Force, अगर हम इफेक्ट ऑफ Force में लिखना चाहेंगे तो क्या हम इसको लिख सकते हैं। तो इसमें देखिए इफेक्ट ऑफ Force क्या हो सकते हैं, तो हमने कहा कि जो Force है वो रेस्ट वाले ऑब्जेक्ट को क्या कर सकता है, यूनिफॉर्म मोशन में ला सकता है, और यूनिफॉर्म मोशन वाले ऑब्जेक्ट को रेस्ट में ला सकता है। जैसे पहला example, move a body lying at rest. अगर एक बॉडी क्या कर रही है, रेस्ट पर है, तो देखिए उसको क्या कर सकती है, वो move a body lying at rest, तो उसको रेस्ट पर ला सकती है। जैसे देखिए किकिंग अ स्टेशनरी फुटबॉल, हमने क्या किया, एक फुटबॉल जो है वो स्टेशनरी पोजीशन पर है, अगर हम उसको किक करेंगे तो मोशन में आ जाएगा।
अगेन देखिए, lift a book kept on a table top. अगर किसी टेबल के ऊपर यहाँ पे एक कॉपी हमारे पास में रखी हुई है तो हम फोर्स का क्या कर सकते हैं, उसको लिफ्ट कर सकते हैं, उसको ऊपर की ओर उठा सकते हैं। हिटिंग अ स्टेशनरी बॉल, अगर एक रुकी हुई बॉल है विद अ बैट, तो हम बैट से क्या कर सकते हैं, उस बॉल को हिट करके उसकी पोजीशन को क्या कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं। और चेंज, और यही नेचर किसका है, फोर्स का है। तो फोर्स की डेफिनेशन में भी लिखी ना, तो फोर्स क्या है, it is a push और पुल, या तो ये पुश हो सकता है या तो पुल हो सकता है। विच आइदर चेंजेस और टेंड्स टू चेंज, या तो चेंज कर देगा पूरी तरीके से या कोशिश करेगा किसका, द स्टेट ऑफ रेस्ट और uniform motion of a body. Body अगर रेस्ट में है तो उसको मोशन में ला सकता है, अगर वो मोशन में है तो उसको क्या कर सकता है, रेस्ट में ला सकता है। इस तरीके से वो बहुत सारे इसके एग्जाम्पल बन सकते हैं। देखते हैं अगले एग्जाम्पल। सो नेक्स्ट एग्जाम्पल क्या है कि आपका स्टॉप अ मूविंग बॉडी। तो कोई भी बॉडी अगर मूव कर रही है तो उसको क्या कर सकता है, स्टॉप कर सकता है। तो कैसे, by applying a force. So example, a moving ball can be stopped by the force of our hand. अगर हम क्रिकेट खेल रहे हैं और हमारी ओर बॉल आ रही है ना, तो हम उसको क्या कर सकते हैं, हाथ से उसको रोक सकते हैं। तो वो चलती हुई बॉल को क्या कर सकता है, स्टॉप कर सकता है। ये नेचर किसका है, फोर्स का है। और वो क्या कर सकता है, change the speed of a moving body. कोई भी बॉडी अगर या बॉल या बॉडी या कोई भी ऑब्जेक्ट है ना, अगर वो मूव कर रहा है तो उसकी हम स्पीड को क्या कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं ना। कैसे, बाय अप्लाइंग दी फोर्स। हाँ, अगले एग्जाम्पल में हम लिख सकते हैं change the direction of a moving body. अगर कोई भी बॉल आपकी ओर आ रही है तो हमने क्या किया, उसको बैट से मारा और उसकी डायरेक्शन को क्या कर दिया, चेंज कर दिया। अगर कोई फुटबॉल आया तो हमने उसको क्या कर दिया, उसको अपने फुट से मार के उसकी डायरेक्शन को हम क्या कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं। तो ये भी क्या हो सकता है, किसके इफेक्ट हैं, इफेक्ट ऑफ द फोर्स। और क्या कर सकता है, तो ये क्या कर सकता है, change the shape and size of an object. तो कोई हमारे पास में अगर ऑब्जेक्ट है तो उसके शेप को क्या कर सकता है, फोर्स लगा के चेंज कर सकता है, शेप और साइज को चेंज कर सकता है। तो जैसे आप उसको क्या करते हैं, प्रेस कर सकते हैं, उसको कोई भी ऑब्जेक्ट उसको प्रेस कर देंगे तो उसके साइज़ में चेंज आ जाएगा, या उसको एक्सपेंड कर देंगे तब भी क्या आ सकता है, उसमें उसके साइज़ में चेंज आ सकता है। तो ये सब आंसर जो आपको फोर्स की फॉर्मेट में लिखने हैं। तो डेफिनेशन क्या होगी फोर्स की, कि फोर्स क्या है, it is a push और pull which either changes और tend to change the state of rest और of uniform motion. Now effect of force, moving a body lying at rest, तो, अ, बॉडी को रेस्ट में ला सकता है या स्टॉप अ मूविंग बॉडी को वो रोक सकता है। उसके आप बहुत सारे एग्जाम्पल बना सकते हैं। Change the speed of a moving body, moving body की स्पीड को बदल सकता है। Now change the direction of moving body, again ना वो मूविंग बॉडी के डायरेक्शन को भी बदल सकता है। Change the shape and size of the object, और जो भी ऑब्जेक्ट है उसको हम प्रेस करके या एक्सपेंड करके उसके साइज को भी हम क्या कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं। सो, अगर आप बुक में देखते हैं ना तो ये एग्जाम्पल आपको देखने को मिलते हैं। तो जैसे यहाँ आपको लिखा गया है the trolley moves along the direction of we push it, तो जहाँ को हमने इस ट्रॉली पे फोर्स लगाया ना, ये उसकी डायरेक्शन में इधर की ओर निकल गया। और अगेन देखिए The drawer is pulled, ये आपके पास में कोई टेबल है और उसकी ड्रॉवर को हमने क्या कर दिया, बाहर की ओर पुश करके इसको यानी कि फोर्स लगा के बाहर की ओर खोल दिया है ना। अगेन इसको देखें, हाँ यहाँ आपको दो हॉकी प्लेयर दिखाए गए हैं और इसमें लिखा गया है तो hockey sticks hit the ball forward. तो ऑब्जेक्ट क्या है, यहाँ पर को ऑब्जेक्ट पहले रेस्ट पे है इस पोर्शन पर और इसमें ना हॉकी बॉल से क्या किया, हिट किया, तो बॉल क्या हो गया, बॉल आगे की ओर अपनी पोर्शन को उसने क्या कर दिया, चेंज कर दिया due to the effect of force. हम क्या कहेंगे, ये फोर्स का इफेक्ट है। नेक्स्ट एग्जाम्पल में देखिए तो यहाँ को क्या है ना, हमारे पास में स्प्रिंग है और स्प्रिंग का ये साइज कैसा है, बिल्कुल छोटा है। अब अगले केस में क्या कर दिया इन्होंने, इस पर इस स्प्रिंग पर फोर्स लगाया और इसको क्या कर दिया, एक्सपेंड करके बड़ा कर दिया। तो this is the effect of force. Next यहाँ क्या है, यहाँ पर को आपके पास में एक बॉल है और बॉल को दोनों हाथों से क्या किया, यहाँ को प्रेस करते हुए दिखाया गया है ना। तो इससे क्या हो गया, तो इसका जो शेप है और जो साइज है वो क्या हो गया, इसके चेंज हो गए। तो यही हमने इसमें पढ़ा भी है कि जो फोर्स है वो क्या कर सकता है, शेप साइज को चेंज कर सकता है ना, शेप साइज को क्या कर सकता है, चेंज कर सकता है। और जो कोई ऑब्जेक्ट रेस्ट पर है उसको मोशन पर ला सकता है ना, रेस्ट पर है तो उसको मोशन पर ला सकता है, ये रेस्ट पर है तो अगेन इसको हमने क्या कर दिया, चला दिया। तो this is the effect of all of the effect of क्या है, फोर्स के ये सारे इफेक्ट हैं। तो जब भी आपको फोर्स की डेफिनेशन लिखने के लिए कहेंगे, ये आप डेफिनेशन लिखने वाले हैं और उनके क्या इफेक्ट हो सकते हैं ये भी आपको इसमें लिखना होता है। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।